क्रिकेट की दुनिया यानी GAME OF CRICKET में आपका स्वागत है।
वर्ल्ड कप के सबसे बड़े मुकाबले की उल्टी गिनती शुरू हो गई है। संडे नौ जून की शाम को भारत और पाकिस्तान का मुकाबला होगा और इस मैच पर पूरी दुनिया की नजर है। अब इस मैच से ठीक पहले दोनों तरफ से बयानों वाली लड़ाई होने लगी है, एक दूसरे पर हमले हो गए और इस दौरान टीम इंडिया की तरफ से ऐसा पंच मारा गया जिससे पाकिस्तान मैच से पहले ही धराशायी हो गई, पाकिस्तान की बोलती बंद हो गई। तो दिखाते हैं आपको, बताते हैं क्या है पूरा मामला, क्या क्या है बयान, किस किस के आए बयान, और आप भी इस वीडियो को शेयर करें और कमेंट बॉक्स में अपनी राय जरूर दें। तो वर्ल्ड कप के अपने पहले मुकाबले में टीम इंडिया की धमाकेदार जीत हुई और भारत ने आयरलैंड को धो दिया। तो वहीं दूसरी तरफ पाकिस्तान की टीम अमेरिका से भी हार गई। जी हां, पहली बार वर्ल्ड कप खेल रही यू एस ए ने पाकिस्तान को हराया नहीं बल्कि रौंद दिया। अब इस हार के बाद लगभग बिखर चुकी पाकिस्तान के लिए भारत से जीतना, भारत के खिलाफ खेलना आसान बिल्कुल नहीं होने वाला है। और इससे भी बड़ी बात, मैच से ठीक पहले बयानों के भी तीर चलने लगे हैं। अब दोनों टीमों के ऑफिशियल बयान आपको बताएंगे, लेकिन पहले यह देखिए कि दोनों तरफ के दिग्गजों ने क्या क्या कहा है। पाकिस्तान की तरफ से कामरान अकमल ने कहा है कि भारत के खिलाफ मैच में पाकिस्तान थोड़ा सा पीछे रह सकती है क्योंकि यू एस ए की हार का कलंक वहां तक भी जाएगा। दिग्गज शोएब अख्तर ने कहा कि पाकिस्तान को अब संभलना होगा, अगर भारत के खिलाफ नहीं जीते तो फिर वर्ल्ड कप से बाहर हो जाएंगे, लिहाजा अब यू एस ए की हार का खामियाजा यहां भुगतना पड़ सकता है। वसीम अकरम ने कहा पाकिस्तान की टीम इतनी खराब खेलेगी मुझे बिल्कुल भी यकीन नहीं था और अब भारत के खिलाफ वो पहले भी हारते रहे हैं, लेकिन भारतीय टीम को हराना है तो सभी को, पूरी पाकिस्तानी टीम को एकजुट होना पड़ेगा। वहीं मिसबाह उल हक ने कहा कि बाबर आजम वापसी करेंगे, अच्छी वापसी करेंगे और टीम इंडिया को हराने में बड़ा योगदान बाबर का भी होगा। अब दूसरी तरफ भारत के दिग्गजों ने क्या कहा वो देखिए। इरफान पठान ने कहा कि पाकिस्तान भारत को हराने के सपने देखना बंद करे क्योंकि वर्ल्ड कप में भारत को हराना पाकिस्तान के लिए अभी भी सपना ही रहने वाला है और इस बार भी ऐसा ही होगा। हरभजन सिंह ने कहा कि जो टीम यू एस ए से हार जाए वो टीम भारत के खिलाफ खेलने लायक भी नहीं है, इसीलिए पाकिस्तान को जीत के बारे में सोचना तक नहीं चाहिए। संजय मांजरेकर ने कहा कि पाकिस्तान को भारत के खिलाफ बिल्कुल भी सफलता नहीं मिलने वाली है क्योंकि पाकिस्तान की टीम बिखरी हुई नजर आ रही है। वहीं दिग्गज वीरेंद्र सहवाग ने कहा कि पाकिस्तान को पूरी तरह से तोड़ने का, मरोड़ने का बिल्कुल सही वक्त है और इस वक्त में जब यू एस ए से हारी हुई, थकी हुई पाकिस्तान की टीम है तो उसे ऐसे कुछ लोग ही फिर ऊपर उठ ना पाए। अब इन सब के बीच या इन सब दिग्गजों के बीच ऑफिशियल बयान भी आए हैं। बाबर आजम पाकिस्तान के कप्तान है, उनका बयान आया है कि हम यू एस ए से हार गए लेकिन अब ऐसा नहीं होगा, आगे अब हम कोई भी मैच नहीं हारेंगे। जी हां, बाबर आजम ने साफ साफ कहा कि हम भारत को वर्ल्ड कप में हराएंगे और इस बार हरा कर रहेंगे। बाबर आजम ने कहा कि अभी हमारे फैंस परेशान ना हो, हम आगे बढ़ेंगे और जरूर आगे बढ़ेंगे।
वहीं विक्रम राठौर जो भारत के बैटिंग कोच है, उन्होंने कहा कि पाकिस्तान की टीम को हराना इस बार और आसान होने वाला है क्योंकि पाकिस्तान की टीम कमजोर नजर आ रही है। जी हां, बाबर आजम पर विक्रम राठौर ने एक तरह से मनोवैज्ञानिक बढ़त बनाने के लिए इस तरह का बयान दिया है, जिसके बाद बवाल मच गया है। दोनों तरफ से बयानों के तीर चल रहे हैं, लेकिन इन बयानों में भारत का पलड़ा पूरी तरह से भारी नजर आ रहा है। तो कुल मिलाकर पाकिस्तान के लिए मैच तक पहुंचना ही मुश्किल हो गया। हालात यह है कि मैच से पहले ही पाकिस्तान के हाल खराब हैं और अगर भारत के खिलाफ पाकिस्तान की टीम की बड़ी हार होती है तो उस बड़ी हार के बाद पाकिस्तान की टीम के अंदर के हालात और ज्यादा खराब हो सकते हैं। तो आपका इस पर क्या कहना है? क्या मैच से पहले ही पाकिस्तान की टीम हारी भी नजर आ रही है? कमेंट बॉक्स में आप जरूर से जरूर बताएं, वीडियो को शेयर भी करें। तो गौतम गंभीर के नाम पर लगभग लगभग मोहर लग चुकी थी। माना यह जा रहा था कि गौतम गंभीर वर्ल्ड कप के बाद टीम इंडिया के हेड कोच होंगे, टीम इंडिया के हेड कोच की कैप उनके सर पर होगी, लेकिन अब उनके नाम पर ट्विस्ट आ गया। जी हां, कई खिलाड़ी ऐसे हैं जो गौतम गंभीर को भारतीय टीम का कोच नहीं बनने देना चाहते हैं। ये बड़ी खबर आपको बता रहे हैं और इसीलिए गौतम गंभीर के नाम पर if and but शुरू हो गया। हालांकि अभी भी गौतम गंभीर रेस में बने हुए हैं। गौतम गंभीर पहले नाम है जिनके नाम पर मोहर लग सकती है, लेकिन गौतम गंभीर के नाम पर शक और सवाल शुरू हो गए, इसीलिए कुछ और नाम भी आ गए। अब गौतम गंभीर के अलावा कौन वो नाम है वो आपको बताते हैं। पहला नाम है संजय मांजरेकर। जी हां, दिग्गज कमेंटेटर और क्रिकेट एनालिस्ट संजय मांजरेकर भी टीम इंडिया की कोचिंग की रेस में आ गए हैं, क्योंकि संजय मांजरेकर से पहले रवि शास्त्री उनकी तरह जो कमेंट्री करते हैं वो भी टीम इंडिया के कोच रह चुके हैं, तो इसीलिए संजय मांजरेकर का नाम भी फिलहाल यहां कोचिंग की लिस्ट में आ रहा है। हालांकि मांजरेकर ने खुद कहा है कि उन्होंने आज तक कभी कोचिंग नहीं की है, लिहाजा उनके लिए कोचिंग करना थोड़ा सा मुश्किल है और क्रिकेट एनालिस्ट बनना थोड़ा सा आसान, लेकिन हाँ, संजय मांजरेकर रेस में आ गए हैं। इस लिस्ट में तीसरे नाम है सौरव गांगुली। जी हां, सौरव गांगुली ने खुद कहा है कि वो टीम इंडिया का कोच बनकर खुश होंगे। जी हां, वो चाहेंगे, उन्हें खुशी होगी, वो इस बात को बहुत ज्यादा पसंद करेंगे अगर उन्हें टीम इंडिया का अगला हेड कोच बनाया जाता है। जी हां, बी सी सी आई अध्यक्ष रह चुके, भारतीय टीम के कप्तान रह चुके गांगुली अब टीम इंडिया की कोचिंग की रेस में आ गए हैं। सौरव गांगुली ने खुद इसको लेकर दिलचस्पी जताई है और माना ही जा रहा है कि खुद सौरव गांगुली अगर इसको लेकर दिलचस्पी आगे भी दिखाते हैं तो वो भी एक मजबूत दावेदार हो सकते हैं। सौरव गांगुली को भारत का अगला हेड कोच बनाया जा सकता है, जो कि राहुल द्रविड़ के बाद बिल्कुल परफेक्ट फैसला भी हो सकता है, क्योंकि गांगुली दिल्ली कैपिटल्स की टीम को भी मेंटरशिप करते हैं और इसीलिए उनके पास कोचिंग का भी अनुभव है और वो एक अच्छे कोच साबित हो सकते हैं। हालांकि इसके लिए गांगुली को पहले अप्लाई करना होगा, अब उन्होंने अप्लाई किया या नहीं किया ये अलग बात है, लेकिन हाँ, गांगुली रेस में शामिल हो गए। चौथा नाम भी इस लिस्ट में आ गया है। जी हां, अब तक सिर्फ यही नाम बताए जा रहे थे या कहे जा रहे थे कि, लेकिन अब इस बीच वी वी एस लक्ष्मण का नाम एक बार फिर से इस लिस्ट में सामने आने लगा। वी वी एस लक्ष्मण भी इस रेस में आगे निकलते हुए दिख रहे हैं। जी हां, चौथा नाम लक्ष्मण का ही है और चौथा नाम होने के बावजूद रेस में सबसे आगे वी वी एस लक्ष्मण ही निकलते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि लक्ष्मण फिलहाल एन सी ए बेंगलुरु के हेड हैं और उनसे कहा जा सकता है कि वो टीम इंडिया को कोचिंग करें, हेड कोच करें और कुछ दिन के लिए सही, लेकिन हाँ, लक्ष्मण को यहां पर कोच बनाया जा सकता है, क्योंकि अगर गौतम गंभीर के नाम पर मोहर नहीं लग पाती है, फाइनली सौरव गांगुली भी नहीं बनते हैं, तो फाइनली लक्ष्मण के नाम पर मोहर लग सकती है। और इसके अलावा दीप दास गुप्ता के नाम की भी चर्चाएं चल रही हैं कि दीप दास गुप्ता भी टीम इंडिया के अगले हेड कोच के लिए आवेदन कर चुके हैं और उनके नाम पर भी बताया जा रहा है कि चर्चाएं चल रही हैं। हालांकि फिलहाल तो रेस में चार ही नाम है। गौतम गंभीर पहले नाम है, दूसरे नाम संजय मांजरेकर है, तीसरे नाम सौरव गांगुली है और चौथे नाम वी वी एस लक्ष्मण है, जो कि रेस में फिलहाल अब एक बार फिर से सबसे आगे आगे हैं, क्योंकि गंभीर के नाम पर कई खिलाड़ी सहमत नहीं है। तो आपका क्या मानना है, इन दिग्गजों में से किसे होना चाहिए टीम इंडिया का अगला हेड कोच आपकी नजर में? कमेंट बॉक्स में आप जरूर से जरूर बताएं, वीडियो को शेयर भी करें। तो भारत के गेंदबाजों ने पहले शानदार खेल दिखाया, सौ रन से पहले आयरलैंड को ढेर कर दिया, तो उसके बाद भारतीय बल्लेबाजों ने कमाल का प्रदर्शन किया, मैच को एक तरफा अंदाज में जीत लिया। अब मैच तो जीत गए, मगर मैच के बाद कप्तान ROHIT SHARMA बेहद ज्यादा नाराज हो गए और इसकी नाराजगी की वजह थी न्यूयॉर्क के नसाउ काउंटी मैदान की पिच। जी हां, ये पिच नहीं बल्कि मौत का सामान बन चुकी है, क्योंकि इस पिच में कई खिलाड़ी चोटिल हो चुके हैं। पिच पूरी तरह से असमान उछाल से भरी हुई है, कभी बहुत ज्यादा बॉल उछलती है तो कभी बॉल पिच होने के बाद बेहद नीचे रह जाती है और ऐसे असमान बाउंस के चलते इस मैच में ROHIT SHARMA बुरी तरह से घायल हो गए। एक बॉल सीधे आकर रोहित के बाइसेप्स पर लगी और जोशुआ लिटिल की बॉल इतनी तेज थी, इतनी ज्यादा दिक्कत इससे हुई कि रोहित को मैदान छोड़ना पड़ा। रोहित रिटायर हर्ट हो गए, जबकि रोहित ने कुछ देर खेलने की भी कोशिश की लेकिन दर्द उनसे संभला नहीं तो रोहित रिटायर हर्ट हो गए। इतने नहीं, RISHABH PANT भी जब बल्लेबाजी कर रहे थे तो पंत की कोहनी पर एक बॉल लगी और RISHABH PANT भी दर्द के मारे करा उठे और ये भी पिच की ही करामात थी, क्योंकि अचानक इतनी ज्यादा बॉल उछलेगी इसका अंदाजा किसी को नहीं था। सिर्फ भारतीय ही नहीं बल्कि आयरलैंड के भी कई खिलाड़ी इस मैच में चोटिल हो गए और पिच की वजह से वहां पर खेलना मौत को दावत देना जैसा था, क्योंकि कोई भी एक बॉल गलत जगह पर लग जाती तो फिर पूरा ही काम तमाम हो सकता था।
क्रिकेट के हर नए अपडेट के लिए GAME OF CRICKET को Subscribe करें और उसके बाद बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें, ताकि सिर्फ आपको मिले GAME OF CRICKET की हर खबर सबसे पहले।